इस सेशन में हम मल्टीपल चॉइस आइटम्स की कंस्ट्रक्शन के रूल्स जो हम पीछे से पढ़ते चले आ रहे हैं उसी को कंटिन्यू करेंगे और एक और इंपॉर्टेंट रूल जो कंस्ट्रक्शन के वक्त हमें ध्यान में रखना है उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। आपने अक्सर ये नोट किया होगा एज ए टीचर भी या एज ए स्टूडेंट भी कि जब भी हमने किसी सवाल को हमारे जहन में होता है कि मुश्किल बनाना है तो हम अमूमन उसकी स्टेटमेंट को नेगेटिव फॉर्म में लिख देते हैं, क्योंकि नेगेटिव फॉर्म में लिखने से जो नॉलेज या लर्निंग हम चेक करने जा रहे हैं उसको तो फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन सेंटेंस का स्ट्रक्चर इटसेल्फ मुश्किल हो जाता है और उस स्ट्रक्चर को समझने में गलती हो जाने से जवाब के गलत हो जाने का इम्कान हो जाता है। जबकि सवाल बनाने का मकसद लोगों को सवाल की स्टेटमेंट में कंफ्यूज करना नहीं है, ये चेक करना है कि उन्हें दुरुस्त जवाब आता है या नहीं आता उस सूरत में जब उन्हें स्टेटमेंट पूरी तरह समझ आ गई। अगर स्टेटमेंट ही समझ नहीं आई या स्टेटमेंट के समझ आने में गलती हो गई तो फिर ये तयन तो मैं नहीं कर सकता कि जो जवाब उसने दिया वो उसको स्टेटमेंट की ख़राबी की वजह से जवाब गलत हो गया या उसको वाकई आता नहीं था। सो मुझे स्टेटमेंट को बड़ी क्लैरिटी के साथ बनाना है ताकि ये मुझे पक्का यकीन हो कि स्टेटमेंट समझ आ गई है, अब अगर इसके बाद जवाब गलत होता है तो उसकी वजह जवाब ना आना है। अब ये जो नॉट शामिल करना होता है ना स्टेम के अंदर, अगर तो आप समझते हैं कि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसके बगैर गुजारा नहीं हो सकता, तो फिर आप नो या नॉट या लीस्ट या ऐसा कोई भी लफ्ज़ डाल रहे हैं जो स्टेटमेंट को नेगेटिव बनाता है, उस पूरे लफ्ज़ को कैपिटल लेटर्स में लिखिए ताकि पढ़ते वक्त पढ़ने वाले की नज़र से वो बग़ैर नोटिस किए हुए गुज़र ना जाए, उसको पता चले कि हमने एक नेगेटिव लफ्ज़ उसके अंदर डाला हुआ है। अदरवाइज़ अमूमन ये पढ़ते वक्त ओवरलुक हो जाता है और ये वजह बनता है गलत जवाब के सिलेक्शन का, जबकि ये इम्कान है कि अगर ये नेगेटिव फॉर्म में ना होती स्टेटमेंट तो स्टूडेंट जवाब जो है वो ठीक दे देता। सो, इस इसलिए पहली बात कि उनको अवॉइड करना चाहिए, नेगेटिव स्टेटमेंट्स नहीं देनी चाहिए। अगर देनी ही पड़े तो उस सूरत में इंश्योर करें कि जो नेगेटिव लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया, नॉट, नो, लीस्ट, नेगेटिव, ऐसा कोई भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो वो इतना वाज़े तौर पे लिखा हुआ हो, कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ हो, ताकि पढ़ने वाले को नज़र आए और वो उसके मुताबिक जवाब दे। अगर आप ये समझ जो सवाल नज़र आ रहा है, अगर आप इसको देखिए तो ये एक पुअर स्टेटमेंट के फॉर्म में बना हुआ है। Which of the following city is not located north of Islamabad?
पूछना यह है कि कौन सा शहर दिए गए जो शहर है नीचे, इनमें से कौन सा शहर इस्लामाबाद के नॉर्थ में नहीं है, दूसरे लफ्ज़ों में साउथ में है, यही पूछना चाहते हैं ना हम। तो बजाय इसके कि अगर मैं मसलन इसमें से अगर देखें तो कौन सा शहर है, लाहौर एक शहर है जो इस्लामाबाद से नॉर्थ की साइड पे नहीं है, यानी इस्लामाबाद से ऊपर जो है उस तरफ नहीं है बल्कि साउथ की तरफ है, नीचे है इस्लामाबाद से नक्शे में अगर देखा जाए तो। अब ये जवाब तो ठीक है, लेकिन इसको समझने के लिए स्टेटमेंट में नॉट और नॉर्थ ये दोनों, अगर मैं इसी स्टेटमेंट को रिप्लेस करूं और यूं लिख दूं which of the following city is located south of Islamabad, तो बात तो वही है, कौन सा शहर नॉर्थ में नहीं है, तो ऑब्वियस सी बात है जो नॉर्थ में नहीं है साउथ में नक्शे के हिसाब से। तो मुझे अगर डायरेक्ट ऐसा ही लिख देता कि which of the following city is located south of Islamabad, तो इस सूरत में ये स्टेटमेंट नेगेटिव भी नहीं रही और मेरा सवाल भी असल में नहीं बदला, सवाल भी वही है, सिर्फ मैंने उसका स्टेम जो है वो उसको अकॉर्डिंगली अलाइन कर दिया है। आप बाकी लोगों को छोड़िए, अपने ऊपर आजमा के देखिए कि पहले वाली स्टेटमेंट जो मैंने पहले दिखाई वो आपको बआसानी समझ आती है या दूसरे वाली स्टेटमेंट, जबकि जवाब आपको दोनों सूरतों में ही पता है। पहले अब अगर नहीं पता था तो अब पता लग गया कि जवाब इसका लाहौर है। अब आप जहन में ये रख के सोचिए कि जवाब आपको आता था, क्या पिछली स्टेटमेंट को समझना आसान था या जो मैंने आपको दूसरी स्टेटमेंट दी है इसको समझना आसान है। अपने ऊपर इसको अप्लाई करके देखिए, आपको खुद समझ आ जाएगी कि नॉट के शामिल करने से, नेगेटिव स्टेटमेंट के बनाने से क्या दिक्कत होती है सवाल को समझने में। और फिर जब आप इसकी प्रैक्टिस करें, सवालात बनाएं, तो उस वक्त ध्यान रखिएगा कि आपने इस स्टेटमेंट को उसके अंदर शामिल नहीं करना।